हेलो बच्चा लोग, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं आपके सामने आपका आदित्य आनंद और आज बेटा अपन ले आए हैं rotational motion का एक mind map जिसको कि 10 से 15 मिनट्स में एकदम खत्म कर देंगे अपन। तुम्हें इससे ये पता चलेगा कि लास्ट मोमेंट में किस तरीके से हमें 15 मिनट्स में एक चैप्टर को रिवाइज किया जाता है, उसके सारे फॉर्मूले अपने दिमाग में लगाए जाते हैं और ये पता कर लेना होता है कि किस किस टॉपिक से क्वेश्चंस आ सकता है। 15 मिनट के बाद तुम्हारा कॉन्फिडेंस लेवल इतना तगड़ा हो जाएगा कि तुम्हें लगेगा यार इतने ही छोटे तो मोमेंट rotational motion है, जिसको कि बहुत बड़े बड़े लेक्चर्स में बहुत ज्यादा दिन में खत्म किया जा सकता था। तो ये बेटा बस साइकोलॉजी है जिसको कि चेंज करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं मैं जो बोल रहा हूं उसको कितना अच्छे तरीके से अपन इंप्लीमेंट भी करेंगे। चलिए देखते हैं rotational motion में बेटा जो क्वेश्चन की पॉसिबिलिटी है वो टोटल छह टॉपिक से क्वेश्चन बन सकता है। एक मोमेंट ऑफ इनर्शिया, दूसरा torque, angular momentum, combined translation and rotational motion, kinetic energy of rigid body और collision between ball and rod. जब मैं टॉर्क की बात करता हूं यहाँ पे दो तरीके के क्वेश्चंस फॉर्म हो सकते हैं। एक क्वेश्चन फॉर्म हो सकता है यहाँ पे कि torque is equal to I alpha क्या होगा, और दूसरा क्वेश्चन फॉर्म हो सकता है टॉर्क जो होगा वो आर क्रॉस एफ से भी हम निकालते हैं। ठीक है, बहुत बेहतरीन, दो चीज इसी तरीके से बताया। टॉर्क का फर्दर एप्लीकेशन जो हम इक्विलिब्रियम पे देखेंगे वो भी देखेंगे। तो बस मैं इसी तरीके से पांच छह टॉपिक को अलग-अलग तरीके से डिस्क्राइब करूंगा और सारा फॉर्मूला आपके दिमाग में आ जाएगा, कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में आ जाएगा और आपको बेहतरीन मजा आएगा। अगर ऐसा है तो एकदम तगड़ा वाला आग लगा दो और बता दो कि यस ऐसा है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया में दो थ्योरम काम करता है और मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने के लिए हम दो तरीके का यूज करते हैं, एक तो डिस्क्रीट बॉडी के लिए और एक कंटिन्यूअस बॉडी के लिए। मास और आर परपेंडिकुलर का होल स्क्वायर को इंटीग्रेट कर देते हैं एलिमेंट लेके, तो कंटिन्यूअस बॉडी का निकलता है। डिस्क्रीट बॉडी में छोटे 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 बॉडी का सबका मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाल के सिंपली ऐड कर देते हैं। यस सर, थ्योरम्स जो है वो है पैरेलल एक्सिस थ्योरम और परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम। इसके लिए पहले हमें यह जानना चाहिए कि ये थ्योरम लगता कहाँ पे है। ये थ्योरम पैरेलल नाम ही है, तो कोई भी एक पैरेलल एक्सिस मैंने लिया, सपोज कर लो I dash, और हमें सेंटर ऑफ मास के अबाउट अगर मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता है तो हम इस I dash के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस तरीके से लिख देते हैं। I dash इस बॉडी के अंदर भी हो सकता है और बॉडी के बाहर भी हो सकता है। I dash जो होगा वो I C M plus M D square के बराबर। यस सर, ये थ्योरम किसी भी बॉडी के लिए वैलिड है, चाहे बॉडी टू डायमेंशनल है और थ्री डायमेंशनल है। फॉर एग्जाम्पल इसको अपन यूज करने वाले हैं, यहाँ पे रुक जाइएगा। परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम सिर्फ टू डायमेंशनल बॉडी के लिए वैलिड है। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, बॉडी अगर एक्स और वाई प्लेन में है तो आप एक्स और वाई का मोमेंट ऑफ इनर्शिया अगर सम करोगे तो उसके इंटरसेक्शन पॉइंट के अबाउट जो तीसरा एक्सिस होगा उसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकल जाएगा।
बात आ रही है समझ में? यस सर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये एक्स और ये वाई इस प्लेन में है, इसीलिए मैंने लिखा है। प्लेन में नहीं रहता तो हम नहीं लिखते इसको बेटा। क्या बात समझते जा रहे हो? यस सर। अब बात है कि सर ये दो थ्योरम आपने बताया, अब ये क्या है सर? अब यह है यूनिफॉर्म रिंग डिस्क। अब यूनिफॉर्म रिंग डिस्क को देखते हैं अपन, यह हॉलो स्फीयर, यह सॉलिड स्फीयर। यूनिफॉर्म रिंग का अगर इस एक्सिस के about moment of inertia M R square और डिस्क का ये वाला एक्सिस जो कि इसके प्लेन में परपेंडिकुलर है M R square by two. अब देखिए M R square by two M R square में देखो जो चीज खाली है वो कम है, जो चीज भरा है वो ज्यादा है, जो चीज भरा है वो कम है, जो खाली है वो ज्यादा है। तो खाली क्या होगा? हॉलो स्फीयर। भरा क्या होगा? सॉलिड स्फीयर। भरा है मतलब कम है, कम है मतलब two by five M R square. बोलो मजा आ गया। ये खाली है मतलब ज्यादा, ज्यादा मतलब टू बाई थ्री, समझते जा रहे हो? यस सर। तो ये सारे फॉर्मूले हमें याद होने चाहिए। रॉड का हमें दो तीन फॉर्मूला याद होना चाहिए। M L square by twelve होता है सेंटर ऑफ मास के अबाउट। उसके बाद अगर किसी एंगल पे इंक्लाइन करते हैं तो अगर सेंटर ऑफ मास के अबाउट इंक्लाइन कर दिया तो one by three M L M L square by one by three M L square sine square theta का कॉन्सेप्ट आ जाता है, है ना। इंक्लाइंड अगर हो किसी एक्सिस पे, क्या बात समझ में आ रहा है तुम लोगों को? अगर एक एंड के अबाउट रॉड की बात करो तो M L square by three हो जाता है, M L square by twelve centre of mass के अबाउट हो जाता है। यस सर। तो ये कुछ फॉर्मूले हैं जो हमें आने चाहिए और उसके आगे कंटिन्यूएशन में चीज चलेगा। तो जैसे सपोज करो पैरेलल एक्सिस का कहीं पे आप यूज कर रहे हो, मान लो हमारे पास एक स्फीयर ही है, मान लो ये एक स्फीयर है और इस स्फीयर के टेंजेंशियल में तुम्हें निकालना है, एक छोटा सा एग्जाम्पल दे रहा हूँ। तो स्फीयर है मान लो, हाँ सर, तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना हो जाएगा? हॉलो है, ये आर है, ये एम है, तो इसके अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा ये पूरा का पूरा कितना बेटा, अभी बोला होलो का जो होगा वो ज्यादा होगा, मतलब कितना, two by three M R square, yes sir, और प्लस ये एम और ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस का होल स्क्वायर। बोलो मजा आ गया, यस। ये दूसरा एक्सिस इसके पास भी हो सकता है, दूर भी हो सकता है, बस तुम्हें परपेंडिकुलर डिस्टेंस से मतलब है। पैरेलल एक्सिस थ्योरम किसी भी बॉडी पे लगा सकते हो, whether the body is 2D और 3D, तो किसी भी तरीके के क्वेश्चंस को फ्रेम कर सकते हो। और इसके ऊपर एक बेहतरीन क्वेश्चन सब आया हुआ है अभी, वो तुम्हें समझ में आना चाहिए। जैसे कि सपोज कर लो कि मेरे पास बॉडी है, बहुत सारे स्फेयर्स तुम्हें दे देगा, जेई ने इस बार क्वेश्चन दिया है, एक स्फेयर दे दिया, दूसरा स्फेयर दे दिया, तीसरा दे दिया, इस सबको यहाँ पे लगाने लगा इस तरीके से, और बोला बाकियों के चलते मोमेंट ऑफ इनर्शिया मुझे बता दो, एक यहाँ लगा दिया, एक यहाँ लगा दिया। क्या करना है, बस एक का निकालना है, समझते जा रहे हो ना। मान लो एक्सिस यहाँ पे डाल दिया जी ने और बोला मुझे मोमेंट ऑफ इनर्शिया बता दो भैया, तो क्या करना है, देखो पैरेलल एक्सिस थ्योरम यूज करोगे तुम, इसका तो इसी के अबाउट निकाल लोगे, इसका इसी के अबाउट निकाल लोगे, लेकिन इसका पहले ये जो है इसी के प्लेन में है बेटा, तो पहले इसके अबाउट निकालोगे फिर पैरेलल एक्सिस यूज करोगे, इसका इसके अबाउट निकालोगे फिर पैरेलल एक्सिस यूज करोगे। इस तरीके से बहुत सारे क्वेश्चंस हमारे पास आए हुए हैं और कुछ क्वेश्चन इंटीग्रेशन वाला भी आता है बेटा। तो ये पूरा का पूरा मोमेंट ऑफ इनर्शिया एक ओवर भी मिला। अब जाके चार क्वेश्चन तुम कर लो, देखो मजा आ जाएगा तुम्हें, मोमेंट ऑफ इनर्शिया तैयार हो चुका है। अगला बात करते हैं अगर अपन कि सर टॉर्क है, तो टॉर्क दो तरीके से निकल सकता है बेटा, क्या क्या, एक तो टॉर्क आर क्रॉस एफ से निकलता है सर। सपोज कर लो ये पॉइंट है, यहाँ पे आपने फोर्स लगाया, ये वाला डिस्टेंस आर है और ये वाला एफ है और दोनों के बीच का एंगल थीटा है।
तो इसके चलते जो टॉर्क होगा ओ के अबाउट इस फोर्स के चलते वो R O A vector quantity है, क्रॉस एफ हो जाएगा। इसको जब सॉल्व करोगे तो आर एफ साइन थीटा हो जाएगा। अब आर एफ साइन थीटा में तुम एफ साइन थीटा लिखो और या फिर आर साइन थीटा लिखो, तो इसको तुम क्या कर सकते हो, इसको तुम आर परपेंडिकुलर इंटू एफ लिख सकते हो या फिर आर इंटू एफ परपेंडिकुलर लिख सकते हो। यस सर, तो यहां से टॉर्क दो सेकेंड में समझ में आ गया कि सिर्फ टॉर्क होगा आर इंटू एफ परपेंडिकुलर। खत्म कहानी है टॉर्क का, यार क्यों परेशान होना है। टॉर्क के एप्लीकेशन दो तरीके से, एक कंबाइंड कंडीशन ऑफ इक्विलिब्रियम के ऊपर। अब हम बात कर रहे हैं रिजिड बॉडी का, तो ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम भी होगा और रोटेशनल इक्विलिब्रियम भी होगा। तो ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम के लिए नेट फोर्स सारे जीरो होना चाहिए, रोटेशनल इक्विलिब्रियम के लिए नेट टॉर्क जीरो होना चाहिए। अब इसके ऊपर बहुत अच्छे क्वेश्चंस बन सकते हैं इक्विलिब्रियम के ऊपर, तो तुम्हें दो तीन क्वेश्चन इक्विलिब्रियम का कर लेना चाहिए। फिर torque is equal to I alpha जो है वो सेकंड लॉ ऑफ रोटेशन है, बोलो ना, एंगुलर मोमेंटम समझाऊंगा अभी समझ में आ जाएगा। इसके ऊपर आप देखो इस तरीके के बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे जिसको सॉल्व करने का सिर्फ और सिर्फ तीन इक्वेशन तुम्हें लगाना होता है। एक तो एफ बराबर एम ए लगाना होता है, चाहे पुली का कोई भी क्वेश्चन हो, तीन ही इक्वेशन लगाने होते हैं। एक एफ बराबर एम ए, दूसरा क्या लगाना होता है sir, torque is equal to I alpha, तीसरा क्या लगाना होता है सर, कंडीशन ऑफ रूलिंग। तो यहां पे कंडीशन है, इसको मैं कांस्टेंट रिलेशन बोल देता हूं, कांस्टेंट रिलेशन एक्चुअल में, जो कि तुम क्या बोलोगे sir, A is equal to R alpha. अब ये तीन इक्वेशन को सॉल्व कर दो, इस तरीके का किसी भी क्वेश्चन को अटकना ही नहीं होता है, हमेशा सॉल्व हो जाता है। अब तुम इसके ऊपर जाके तीन क्वेश्चन कर लो, दो क्वेश्चन इधर कर लो, देखो क्या मजा आएगा तुम्हें और किस तरीके से टॉर्क का डेप्थ हो जाएगा। जो रोटेशन तुमने बहुत लंबा पड़ा है महीना भर बेटा, उसको पंद्रह मिनट में इस तरीके से किया जा सकता है। गेटिंग? तो टॉर्क को जाके आज ही काम करना है, इसके ऊपर बहुत बढ़िया काम करना है। कपल एक ऐसा फोर्स होता है जो पेयर में एग्जिस्ट करता है और कभी भी कपल जो होता है वो हमेशा प्योर rotational motion प्रोवाइड करवा देता है सेंटर ऑफ मास के अबाउट। ये एफ और ये एफ, तो इसके चलते जो देखोगे तुम तो पूरा का पूरा ये rotational motion जो है वो प्रोवाइड कराएगा, बट ट्रांसलेशनल मोशन नहीं कराएगा, क्योंकि ये दोनों क्या हो जाएगा, एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे। चलिए बात को थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं। अब क्या सर, अब एंगुलर मोमेंटम बचा हुआ है बेटा। एंगुलर मोमेंटम दो तरीके से, एक पॉइंट का एंगुलर मोमेंटम, एक रिजिड बॉडी का एंगुलर मोमेंटम। पॉइंट का एंगुलर मोमेंटम कैसे निकालोगे? अगर ये पॉइंट पार्टिकल है जो v वेलोसिटी से जा रहा है, v वेलोसिटी से जा रहा है m मास का, तो तुम क्या लिखोगे, r, यहां पे देखो ध्यान से, r क्रॉस v और इसके आगे m लगा हुआ, बस खत्म। तो ये r m r cross v over, ये एंगुलर मोमेंटम है इस पॉइंट पार्टिकल का। अब इसी को बना दो, अगर 90 डिग्री एंगल है तो एम वी आर लिख लो, तो इसको M R perpendicular into V लिख दोगे या फिर M R into V perpendicular लिखोगे। अगर एंगल ही 90 पे हो गया तब तुम एम वी आर लिख दोगे। यस सर, बात एकदम समझ में आ गया है, ठीक है बिल्कुल, ठीक है बिल्कुल, ठीक है बिल्कुल, ओके ओके। तो अब अगला देखना है इधर जल्दी से फटाफट से, ये भी बात समझ में आ गया, ये भी बात समझ में आ गया। अब देखो कंबाइंड मोशन के केस में ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है जिसके ऊपर बेटा क्वेश्चन आया हुआ है। कंबाइंड मोशन के ऊपर में ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। ये चीज मैं यहाँ पे लिख देता हूं, दिख नहीं रहा होगा तुम लोगों को। ये अगर कोई रिजिड बॉडी है वो ट्रांसलेशनल मोशन और rotational motion दोनों करता है, है ना। सपोज करो यहाँ पे मैंने ऐसा बॉडी ले लिया, ये वीसीएम से भी जा रहा है आगे और ये ओमेगा से रोटेट भी कर रहा है बेटा। तो इसके ऊपर बहुत बार क्वेश्चन आया हुआ है कि इस रिजिड बॉडी का एंगुलर मोमेंटम कैसे होगा। इसमें वेक्टर फॉर्म यूज करना है, पहला इंपॉर्टेंट बात। दूसरा इंपॉर्टेंट बात, इसका सेंटर ऑफ मास का रख के इसको नचा दो और सेंटर ऑफ मास पे रख के इसको चला दो, दोनों यहां पे लिखना पड़ेगा। तो एल इसका हो जाएगा M R C M cross V C M, बहुत important, plus I C M into omega. इसके ऊपर जाके अभी तुरंत दो क्वेश्चन कर लेना, डायरेक्ट क्वेश्चन इससे आया हुआ है पिछले भी बार में। बात आ रही है समझ में, पूरा व्यू आ रहा है तुम्हें पूरा चैप्टर का। फिर देखो एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन प्रिंसिपल की बात जब हम करते हैं तो ये सिंपली वही बताता है कि dl by D T constant कब होगा। ये L अगर कांस्टेंट है मान लो, तो dl by D T जो एंगुलर मोमेंटम का रेट ऑफ चेंज है वो जीरो हो जाएगा। इसी को हम बोलते हैं कि L अगर कंजर्व रहेगा जब नेट एक्सटर्नल टॉर्क जीरो होगा। तो ये एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन प्रिंसिपल है। ये बोलता है नेट एक्सटर्नल टॉर्क यदि जीरो है तो एंगुलर मोमेंटम कंजर्व है। पूरा फॉर्मूला समझ में आ रहा है। यहीं से दो सेकंड में मैंने एंगुलर इंपल्स बना दिया। देखो डीएल यहां पे रखा, डीटी यहां पे रखा, ये हो गया टॉ डीटी, और डीएल क्या होगा इंटीग्रेशन से, बिल्कुल इसी तरीके से। तो डीएल का इंटीग्रेशन करोगे, ये टॉ डीटी है, टी डीटी नहीं है, क्या है ये टॉ डीटी, तो ये क्या होगा change in angular momentum, change in angular momentum angular impulse देगा। देखो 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 देखो, और लीनियर इंपल्स दिया गया, चेंज इन लीनियर मोमेंटम। ये कहां से पैदा हुआ, न्यूटन सेकंड लॉ से। ये कहां से, न्यूटन के rotational motion के सेकंड मोशन से। देखो किस तरीके से एकदम एंजॉय कर रहे हो तुम लोग। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट और लास्ट टॉपिक जो अपने पास बचता है वो combined translation and rotational motion बचता है और एनर्जी बचता है। कंबाइंड ट्रांसलेशन एंड रोटेशन में प्योर रोलिंग के ऊपर क्वेश्चंस बनता है जो तुम्हें परेशान करता है और उसको तुम एकदम खत्म कर सकते हो तुरंत से। इसमें बस तुम्हें यह याद रखना है कि बॉडी अगर चल भी रहा है, बॉडी नाच भी रहा है, चल भी रहा है, तो एक इसको अलग अलग करो। नाचने वाले पोर्शन को अब थोड़ा सा बॉडी को थोड़ा अच्छा बना लो, अगर मान लो ऐसा, तो नाचने वाले को सेंटर ऑफ मास पर रख के रंचा दो और चलने वाले को सारा का सारा पार्टिकल को यहाँ पे रख दो और इसको चला दो। देखो मजा आ गया। बस इतना ही करना है। जब ये करोगे तो इसके अबाउट अगर नचा रहे हो ओमेगा से तो ये हो जाएगा हाफ आई ओमेगा स्क्वायर इसका एनर्जी, और अगर चला रहे हो तो ये हो जाएगा हाफ एम इंटू वीसीएम का होल स्क्वायर। देखो this is the total energy of combined body, तुरंत से तुमने लिख लिया।
है कि नहीं? अब ये बॉडी इंक्लाइंड पे रोटेट करे या कहीं पे करे भाई, एनर्जी तो यही रहेगा ना। यस सर। अब कभी भी तुम्हें कंबाइंड मोशन का अगर क्वेश्चन सॉल्व करना है तो थोड़ा सा मैंने इसको बहुत ही ब्रॉड लेवल पे फिक्स किया है। कंबाइंड मोशन के ऊपर कोई भी क्वेश्चन जो प्योर रोलिंग कर रहा है उसको तीन इक्वेशन से सॉल्व किया जा सकता है। एक एफ नेट बराबर एम ए, देखते चलो बेटा कितना इंटरेस्टिंग है। दूसरा tau net is equal to I alpha, और तीसरा मैंने ए बराबर आर अल्फा नहीं लिखा है यहाँ पे, इसलिए नहीं लिखा है बेटा क्योंकि ए बराबर आर अल्फा तब लगता है जब बॉडी एकदम फिक्स्ड हो, यानी कि ये अर्थ के ऊपर या फिर फिक्स सरफेस के ऊपर रोल करे बॉडी। लेकिन अगर सपोज कर लो यही मूविंग बॉडी के ऊपर करने लगे तब ये नहीं लगेगा। मान लो ये जो प्लेटफॉर्म है वो वी नॉट से चल रहा है, तब क्या कंडीशन लगाओगे? सर ये ओमेगा से चल रहा है, वीसीएम यहां पे हो जाएगा, आर ओमेगा पीछे हो जाएगा, तो लिखोगे VCM minus R omega is equal to V naught. ये बहुत इंपॉर्टेंट बात मैंने बोला है बेटा, तुम लोग आंख बंद करके इस चीज को मत रट्टा मारा करो। ये तब होगा जब ग्राउंड फिक्स होगा, लेकिन अगर मूविंग प्लेटफॉर्म पे क्वेश्चन होगा, इसीलिए मैं यूज किया हूं word condition for pure rolling. Pure rolling का कंडीशन क्या है कि जो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है ना बेटा, जो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है ना बेटा, वो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट जो है वो स्लिपिंग नहीं होना चाहिए। वो तब संभव है जब दोनों बॉडी बराबर चले, यानी कि पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट जितने से चल रहा है उतने से वो रिजिड बॉडी का नेट वेलोसिटी होना चाहिए, नेट एक्सेलरेशन होना चाहिए। तो इसको मैंने यहां पे लिखा एसी, एसी मतलब कॉन्टैक्ट पॉइंट और एपी मतलब जो पॉइंट यहां पे है, यानी कि बॉडी का पॉइंट और कॉन्टैक्ट पॉइंट, कॉन्टैक्ट इसके लिए, बॉडी इसके लिए, इन दोनों का एक्सेलरेशन बराबर होना चाहिए, इन दोनों का वेलोसिटी बराबर होना चाहिए, जिससे कि रिलेटिव एक्सेलरेशन जो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट का है और रिलेटिव वेलोसिटी ये जीरो हो जाए। अब इसके ऊपर जाके बेटा अगर तुमने तीन चार क्वेश्चन कर लिया तो मेंस के Advanced लेवल तक कवर हो जाएगा। ये जो कॉन्सेप्ट मैंने तुम्हें बताया प्योर रोलिंग के ऊपर, क्वेश्चन हमेशा इन्हीं तीनों इक्वेशन से सॉल्व हो जाएगा। अब दो तरीके के कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है कि बताओ कोई भी बॉडी एक स्मूथ सरफेस पे है, कितने हाइट पे कोई फोर्स लगाएंगे जिससे कि ये बॉडी प्योर रोल करे, तो रोल करे है ना, body will roll without slipping. यहां पे क्या है, विदाउट स्लिपिंग है, तो बॉडी विल रोल का ही मतलब होता है विदाउट स्लिपिंग। ओके सर, तो ये स्मूथ सरफेस हो जाएगा, तो इसका आंसर है x is equal to I by M R. ध्यान रखेंगे तो काफी काम आएगा। दूसरा चीज मैंने बताया, कभी-कभी किसी भी फोर्स को यहाँ पे सफिशिएंट फ्रिक्शन डाल दिया और सेंटर से किसी एच हाइट पे एक फोर्स लगाया, क्वेश्चन वाला पूछेगा बताओ फ्रिक्शन का डायरेक्शन किधर है, उसके लिए बेहतरीन एक फॉर्मूला है ये वाला, इसको तुम समझ लोगे तो मजा आ जाएगा। ये एफ बाय आर से कोई मतलब नहीं है, one plus K square by R square से कोई मतलब नहीं है, मतलब सिर्फ K square by R minus H से है। ये एच क्या है जहां पे तुमने फॉर्मूला लगाया, ये के क्या है, रेडियस ऑफ जायरेशन है। ये के क्या है बेटा, रेडियस ऑफ जायरेशन है, रेडियस ऑफ जायरेशन है। यस सर, बहुत बढ़िया।
तो K square by R minus H से काम करना होता है। अगर ये K square by R minus H, देखना ध्यान से, इसके बराबर हो जाए, के स्क्वायर बाय आर आराम से निकाल लोगे तुम किसी भी चीज का रेडियस ऑफ जायरेशन। मान लो ये अगर, मान लो अगर ये डिस्क है, सपोज करो, मानने में क्या जाता है, डिस्क है, तो डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होता है बेटा, M R square by two. उसको किसके बराबर करोगे, एम के स्क्वायर से। ये के जो निकलेगा वही क्या हो जाएगा बेटा, रेडियस ऑफ जायरेशन हो जाएगा। तो के स्क्वायर बाय आर तो आराम से निकाल लोगे। अगर वो क्वेश्चन में दिया हुआ एच के बराबर हो तो बिना फ्रिक्शन का बॉडी रोल करेगा। मजा आया, भले फ्रिक्शन है, सब कुछ है, फोर्स लगाया, लेकिन बिना फ्रिक्शन के बॉडी रोल करेगा। फ्रिक्शन का वैल्यू कितना होगा इस केस में, जीरो। देखो कितना खतरनाक है। अगर ये H K square by R से छोटा वैल्यू दे दिया, मतलब के स्क्वायर का जो भी वैल्यू है उससे ये छोटा है, याद रखना ये डिस्टेंस सेंटर के ऊपर वाला डिस्टेंस है, तो फ्रिक्शन पीछे लगेगा बैकवर्ड, और अगर ये बड़ा है तो फ्रिक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में लगेगा। अब बेटा ये जो कॉन्सेप्ट्स मैंने तुम्हें डेवलप किए हैं ना, इसके ऊपर जाके क्वेश्चन कर लो, तुम्हें मजा आ जाएगा, सारे के सारे फॉर्मूले तुम्हारे दिमाग में आ जाएंगे। और तुम देखो मैंने 15 मिनट्स बस लिया है, क्योंकि हमारा लेक्चर चल रहा है बहुत ही जबरदस्त तरीके से, कहाँ पे, मंजिल में पूरा फुल फ्लेज। यहाँ पे 15 मिनट में बेटा हम ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि तुम पूरा रिवाइज कर सकते हो, तुम्हें मजा आ सकता है और तुम इंजॉय कर सकते हो। थैंक यू बच्चा लोग, लव यू बच्चा लोग, बाय बच्चा लोग। बताना मुझे कि इस तरीके से 15 मिनट का सेशन कितना जबरदस्त तुम्हारे लाइफ में इंप्लीमेंट हो रहा है और ये सारे फॉर्मूले कितना बेहतरीन है। अगर मजा आया होगा तो जरूर कमेंट करके बताना। थैंक यू बच्चा लोग, लव यू बच्चा लोग।